हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं जीके के टॉप 20 क्वेश्चन आंसर जो आपके आने वाले एग्जाम्स जैसे railway NTPC, group D, Delhi police, Bihar Daroga, SSC और UP SI के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का PDF फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप 4apki Success ज्वाइन कर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का गठन किसने किया था? तो इसका आंसर है अलेक्जेंडर कनिंघम ने। देखिए, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग जो है यह संस्कृति मंत्रालय के अधीन एक विभाग है। इसका गठन वर्ष 1861 ईस्वी में अलेक्जेंडर कनिंघम ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, पानी का घनत्व क्या है? तो पानी का घनत्व 1000 किलो प्रति घन मीटर है, ठीक है। पानी का घनत्व क्या है? 1000 किलो प्रति घन मीटर है। और किस तापमान पर जल का घनत्व सर्वाधिक होता है? तो जल का घनत्व सर्वाधिक 4 डिग्री सेल्सियस पर, 4 डिग्री सेल्सियस पर जो है जल का घनत्व सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित गैसों में से किसमें एक तीखी गंध होती है? तो यहाँ पर दिए गए ऑप्शन में अमोनिया गैस जो है इसमें तीखी गंध होती है। बाकी गैसों में हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन मोनोऑक्साइड में जो है इनमें कोई गंध नहीं होती है, ये गंधहीन गैसें हैं। अमोनिया का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है NH3, ठीक है। अमोनिया का रासायनिक सूत्र होता है NH3। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, लाइट पेन क्या है? तो देखिए लाइट पेन जो है यह एक कंप्यूटर इनपुट डिवाइस है, ठीक है। लाइट पेन एक कंप्यूटर इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, कंप्यूटर के किस भाग को नर्व सेंटर कहा जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, कंट्रोल यूनिट को। कंप्यूटर के कंट्रोल यूनिट भाग को जो है नर्व सेंटर कहा जाता है। और कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है सीपीयू को, ठीक है। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को जो है कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है और कंप्यूटर का नर्व सेंटर कंट्रोल यूनिट को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, सफ़ेद रेगिस्तान भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? तो सफ़ेद रेगिस्तान, सफ़ेद रेगिस्तान जो है यह भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। गुजरात के पश्चिमी तट पर स्थित कच्छ के रण को सफ़ेद रेगिस्तान भी कहा जाता है। तो सफ़ेद रेगिस्तान कहाँ स्थित है? तो यह गुजरात में स्थित है। कच्छ का रण सफ़ेद लवणीय मरुस्थलीय रेत के लिए प्रसिद्ध है। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान का नाम क्या है? तो उसका नाम है थार रेगिस्तान, ठीक है। थार रेगिस्तान जो है यह भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। और विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान या मरुस्थल कौन सा है? तो वह है सहारा मरुस्थल, ठीक है। सहारा मरुस्थल जो है यह विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, ठीक है। सहारा मरुस्थल अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, 25 जुलाई 2012 को प्रणब मुखर्जी ने भारत के कौन से राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया था? तो पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, जिनका भी हाल में निधन हुआ है, वे 25 जुलाई 2012 को भारत के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया था। ठीक है, कहवें तेरहवें प्रधान तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में जो है प्रणब मुखर्जी 2012 में राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किए थे। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? तो वह है रामनाथ कोविंद। और रामनाथ कोविंद जो है ये व्यक्ति के अनुसार भारत के कैवें राष्ट्रपति हैं? तो वर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है ये व्यक्ति के अनुसार भारत के चौदहवें राष्ट्रपति हैं। ठीक है, चौदहवें राष्ट्रपति। और तेरहवें राष्ट्रपति कौन थे व्यक्ति के अनुसार? तो वह थे प्रणब मुखर्जी, जिनका भी हाल में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, प्रथम लोकसभा का पहला अधिवेशन कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी तेरह मई उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। देखिए, स्वतंत्र भारत में पहला आम चुनाव 25 अक्टूबर से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक हुआ था। ठीक है, पहला आम चुनाव जो था स्वतंत्र भारत में पहला आम चुनाव 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक चला था। यह चुनाव कुल चार सौ नवासी सीटों पर चार सौ नवासी सीटों के लिए हुआ था। चुनाव संपन्न होने के बाद प्रथम लोकसभा का पहला अधिवेशन 13 मई उन्नीस सौ बावन ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, milk of magnesia का रासायनिक सूत्र है। तो इसका आंसर है option D M G O H two. देखिए, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो है इसका प्रयोग पेट की अम्लीयता को दूर करने में किया जाता है, यानी पेट में कब्ज, पेट की खराबी, खट्टी डकार और घुट्टी यानी लैक्सेटिव के लिए उपचार के लिए इसका उपयोग किया जाता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है एम जी ओ एच टू। और अगर बात करें इसका रासायनिक नाम का, तो इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का रासायनिक नाम होता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और रासायनिक सूत्र होता है M G O H two. Next question है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने हैं? तो भारत के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं बिपिन रावत। ठीक है, बिपिन रावत। बिपिन रावत जो है ये भारतीय भारतीय सेना थल सेना के पूर्व प्रमुख रह चुके हैं और अभी वर्तमान में ये भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं। ठीक है, और ये वर्तमान में जो है भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी रक्षा प्रमुख हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष हुआ था? तो आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 2012 में। ठीक है, आम आदमी पार्टी यानी आपका गठन जो है इसकी घोषणा 26 नवंबर 2012 को जंतर मंतर दिल्ली में की गई थी। आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष कौन हैं? तो इसके अध्यक्ष हैं अरविंद केजरीवाल, जो कि दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सुस्ती क्या है?
तो इसका आंसर है पशु निद्रा। सुस्ती, सुस्ती जिसे इंग्लिश में एस्टिवेशन कहते हैं, तो एस्टिवेशन को पशुओं की ग्रीष्म निद्रा भी कहा जाता है। ग्रीष्म निद्रा। वातावरण का अत्यधिक तापमान होने पर ये जंतु ठंडे तथा छायादार स्थान पर चले जाते हैं और वातावरण के सामान्य होने तक निष्क्रिय अवस्था में पड़े रहते हैं। तो ये तो हुआ एस्टिवेशन। एक, एक और वर्ड है हाइबरनेशन, ठीक है, हाइबरनेशन, हाइबर, हाइबरनेशन, हाइबरनेशन। तो हाइबरनेशन जो है, हाइबरनेशन, हाइबरनेशन को पशुओं की शीत निद्रा, शीत निद्रा कहते हैं, ठीक है, पशुओं की शीत निद्रा भी कहते हैं। हाइबरनेशन को पशुओं की शीत निद्रा भी कहते हैं। इसमें वातावरण का तापमान अत्यधिक कम हो जाने, हो जाने पर ये जंतु सुसुप्ता अवस्था यानी निष्क्रिय अवस्था में चले जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ठोस आयोडीन का रंग कैसा होता है? तो देखिए ठोस आयोडीन का रंग बैंगनी भूरे से थोड़ा काला रंग का होता है, ठीक है, ठोस आयोडीन का रंग बैंगनी भूरे से थोड़ा काला रंग का होता है। अगला प्रश्न है स्टेनलेस स्टील क्या है? तो स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है। क्या है स्टेनलेस स्टील जो है यह एक मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील किसका मिश्र धातु है? तो यह लोहा, स्टेनलेस स्टील जो है लोहा, स्टेनलेस स्टील लोहा प्लस क्रोमियम, लोहा क्रोमियम, क्रोमियम, लोहा क्रोमियम और निकेल का मिश्र धातु है, ठीक है, लोहा क्रोमियम और निकेल का मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील जो है लोहा क्रोमियम और निकेल का मिश्र धातु है। स्टेनलेस स्टील का सर्वप्रथम आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार जो है उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में, उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में हैरी, हैरी ब्रियरली ने किया था, ठीक है, हैरी ब्रियरली ने, हैरी ब्रियरली, हैरी ब्रियरली ने जो है स्टेनलेस स्टील का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या है? देखिए ओजोन जो है यह एक प्राकृतिक गैस है जो वायुमंडल में स्ट्रेटोस्फीयर में यानी समताप मंडल में पाया जाता है, ठीक है। ओजोन परत, क्वेश्चन पूछा जाता है कि ओजोन परत किस मंडल में, वायुमंडल के किस परत में पाया जाता है? तो यह वायुमंडल के समताप मंडल में, समताप मंडल में जो है ओजोन परत पाया जाता है स्ट्रेटोस्फीयर में। तो ओजोन परत का रासायनिक सूत्र क्या है? तो ओजोन परत जो है यह तीन, यह गैस तीन ऑक्सीजन परमाणुओं के संयोग से बनती है, ठीक है। ओजोन जो है, ओजोन गैस या ऑक्सीजन परमाणुओं के तीन ऑक्सीजन परमाणुओं के संयोग से बनती है। और ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इसका रासायनिक सूत्र होता है वो थ्री, ठीक है। ओजोन का रासायनिक सूत्र होता है वो थ्री। समताप मंडल में स्थित यह गैस सूर्य के विकिरण में मौजूद हानिकारक पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करके पृथ्वी की सतह तक पहुंचने से रोकती है। मतलब ओजोन परत जो है किससे हमारी रक्षा करता है? तो यह सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणों से, ठीक है। ओजोन परत जो है सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है, अल्ट्रा वायलेट किरणों से, अल्ट्रा वायलेट किरणों से जो है यह हमारी रक्षा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विश्व में सबसे तेज जमीनी जानवर कौन सा है? तो विश्व में सबसे तेज जमीनी जानवर है चीता, ठीक है। चीता जो है यह विश्व में सबसे तेज जमीनी जानवर है। तो इसका चीता की चीता की दौड़ने की गति जो है लगभग 120 किलोमीटर 120 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, 120 किलोमीटर प्रति घंटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, इटली की राजधानी कहाँ स्थित है? तो इटली जो इटली देश है इसकी राजधानी, यह एक यूरोपियन देश है, ठीक है। तो इटली की राजधानी कहाँ स्थित है? तो इसके राजधानी स्थित है रोम में, ठीक है। इटली की राजधानी रोम में स्थित है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि रोम किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो यह टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। रोम शहर जो है यह टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। और यहाँ पर देखिए पेरिस, पेरिस जो है यह फ्रांस की राजधानी है, ठीक है। पेरिस किसकी राजधानी है? तो यह फ्रांस की राजधानी है। पेरिस किस नदी के किनारे बसा स्थित है? तो यह स्थित है सीन नदी के किनारे। पेरिस सीन नदी के किनारे स्थित है। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ और कि पेरिस में किस महत्वपूर्ण संगठन का मुख्यालय है? तो पेरिस में स्थित है यूनेस्को का मुख्यालय, ठीक है। पेरिस में यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है। पेरिस फ्रांस की राजधानी है और यह जो है पेरिस यह सीन नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पर है बर्लिन। बर्लिन जो है यह जर्मनी, यह जर्मनी देश की राजधानी है, ठीक है। बर्लिन जर्मनी देश की राजधानी है। और यहाँ पर लिस्बन, लिस्बन जो है यह किसकी राजधानी है? तो यह पुर्तगाल देश की राजधानी है, ठीक है। लिस्बन पुर्तगाल देश की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, ग्रहों की परिक्रमा पथ का आकार कैसा होता है? तो ग्रहों की परिक्रमा पथ का आकार दीर्घवृत्ताकार होता है, ठीक है। दीर्घ दीर्घवृत्ताकार यानी फैला हुआ वृत्त के आकार के आकार का होता है, ठीक है। ग्रहों की परिक्रमा पथ का आकार दीर्घवृत्ताकार या फैला हुआ वृत्त के आकार का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना है? तो भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या घनत्व जो है तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और अगर बात करें देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो वह है बिहार, ठीक है। 2011 की जनसंख्या के अनुसार जो है 2011 की जनगणना के अनुसार जो है बिहार का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। कितना है? ग्यारह सौ छः, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ छः, ग्यारह सौ छः व्यक्ति वर्ग, ग्यारह सौ छः व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, ठीक है, बिहार का जनसंख्या घनत्व। और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो वह है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश जो है, अरुणाचल प्रदेश, इसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। कितना है? तो इसका जनसंख्या घनत्व मात्र 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, क्वेश्चन नंबर 20, किस ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है? तो किस ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है? तो लाल ग्रह कहा जाता है मंगल ग्रह को, ठीक है। मार्स को जो है, मार्स को इसे आ, मंगल ग्रह को इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है। मंगल ग्रह का लाल रंग किसके कारण है? तो मंगल ग्रह का लाल रंग आयरन ऑक्साइड के कारण है, ठीक है। आयरन ऑक्साइड के कारण जो है, आयरन ऑक्साइड के कारण मंगल ग्रह का रंग लाल है। तो फ्रेंड्स ये थे जीके के टॉप 20 क्वेश्चन आंसर। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.